सीरियल गुम है किसी के प्यार में के स्टार नील भट इस समय अपनी पत्नी एश्वरया शर्मा को काफी मिस कर रहे है टीवी एक्टरस एश्वरया शर्मा अभी कैप टाउन में है रेयल्टी शो खत्रों के खिलारी की सूटिंग कर रही है खत्रों के खिलारी में काम करने के लिए एश्वरय सर्मा ने अपने सुपरेट टीवी सीरियल गुम है किसी के प्यार में को छोड़ दिया था गुम है किसी के प्यार में को छोड़ने के बाद एश्वरय सर्मा ने कैप टाउन के लिए उड़ान भरी और इस शो में आने के लिए एश्वरया सर्मा को अपने परिवार से भी अलग होना पड़ा एश्वरया सर्मा के जाने से नील भट काफी अकेले पड़ गए है और एश्वरया सर्मा को भी कैप टाउन में नील भट की बहुत याद आ रही है इस बात का खुलासा खुद एश्वरया सर्मा ने किया है एश्वरया सर्मा ने कुछ फोटो सोसल मीडिया पर शेयर की है इन फोटो में एश्वरया सर्मा अपने पती नील भट से वीडियो कॉल पर बात करती नजर आ रही है वहीं एश्वरया सर्मा को देखकर नील भट भी मुस्करा रहे है इन फोटोज को शेयर करते हुए एश्वरया सर्मा ने लिखा है कि वो अपने पती को बहुत जादा मिस्कर रही है एश्वरय सर्मा और नील भट की इन फोटोज ने सोसल मीडिया को हिला कर रख दिया है लोग लगातार एश्वरय सर्मा की तारीफ कर रहे है ऐसा पहली बार नहीं है जब लोग सच में एश्वरय सर्मा की जोड़ी की तारीफ कर रहे है आम तोर पर लोग एश्वरय सर्मा और नील भट को साथ देख कर भड़क जाते हैं लेकिन अब लोगों को समझ आने लगा है कि एश्वरय सर्मा और नील भट एक दूसरे से कितना प्यार करते हैं वहीं स्टार प्लस का पॉपुलर शो गुम है किसी के प्यार में सबसे ज़्यादा पसंद किये जाने वाले सोज में से एक है इसके सबी किरदार आज ओडियंस के दुलों में राज करते हैं लोगों को सही पाकी और विराट की कहानी खूब पसंद आती है और कुछ दिन पहले स्टोरी में जहां सत्या की एंट्री हुई तो एक किरदार की छुट्टी होने की खबर ने फैंस को निराश कर दिया सो में पत्र लेखा उर्फ एश्वर शर्मा विदा ले चुकी है और जब से एश्वर्या ने गुम है किसी के प्यार को छोड़ने की बात कही है तब से उनके चाहने वाले काफी परेशान है